नमस्कार किसान साथियों स्वागत है आपका क्रशी जानकार यूट्यूब चनल पर मैं हूँ आपका दोस्त कपल धाकर तो किसान साथियों आपके कमेंड के हिसाब से मैं आज आपको अफीम की खेती के बारे में जो जानकारी है वो देना जा रहा हूं अभी जो समय है जो अफीम का उस समय चीरा देना और चीरे से चीरे लगाने के बाद जो दूद आता है अफीम का जिसे काला सोना कहा जाता है उसको कलेक करने का जो समय है वो चल रहा है जिसे नाना देने वाल नाना भी बोला जाता है वो चल रहा है तो मैं हमारे रियावन में तो बहुत गिने चुने हैं, बहुत एकम बटने हैं तो मैं अपने पडोसी गाउं, ग्राम नवेली में आया हूँ यहाँ पर मेरे टीचर है, कमलेश जी पाटिदार आपके यहाँ पर दस आरी के आसपास का जो अफीम का पट्टा है तो यहाँ पर मैं आपके पिताजी से पूरी जानकारी जो है वो अफीम की खेती के बारे मेलूँगा मुझे अफीम की खेती के बारे में कोई अनुभाव नहीं है यह मेरा फर्स अनुभाव है, मैं इस समय पर अपनी लाइप में पहली बार ही किसी plot पर अफिम के इस समय पर विजिट कर रहा हूँ तो किसान भाईयों वीडियो कैसा लगता है वीडियो के comment में जरूर बताईए वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को like करिए अभी तक अगर आपने channel को subscribe नहीं किया है तो अभी subscribe कर लें क्योंकि खेती बाड़ी से जुड़ी बहुत सारी जो जानकारिया है हम आपके लिए channel के माद्यम से लेकर आते रहते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो बाउजी आप अपना नाम बताईए मनोरलाल पाटिदार मनोरलाल जी पाटिदार नवेली लगतलाम आपके हाँ पर कितने आरीका जो है अफीम है यह दस आरीका है आज आपने जो चीरा लगाने की जो प्रक्रिया है आज शुरू करी है तो कुछ इस प्रकार से बहुत सारे किसान भाई बता रहे थे हमारे शेत्र में मनसोर नीमच में तो अफीम की खेती होती है पर जो दूसरे शेत्र हैं वहाँ पर अफीम की खेती नहीं होती है तो उन लोगों को एक जिग्यासा थी कि अफीम की खेती के बारे में हमें पता लगे तो हमने जो वीडियो बनाने का है लिश्टे किया था तो आज हम वीडियो के मार्जम से आप तक धनकारी पहुचाने की पूरी कोशिश कर रहा है तो आज देखते हैं आखिरकार अफिम की जो खेती है वो होती किस प्रकास है साड़े-चार महिने हम तयार होती है लगबख साड़े-चार महिने में तयार होती है तो इसके लिए कोई लाइसेंस पगेरे किया हो सकता होती है जी हाँ लाइसेंस जरूरी है लाइसेंस जरूरी है केंदर सासन लाइसेंस देती है तो है उसके अंडर में रेता है तो आपको डस आरी का्लाisen This अंडर है यहाँ पर सरकार को कुछ इसमें से जो आप जो टूक Amen अगर इसको सरकार को देना होता है और श्राष किस मान से देना होता है है मिर्दारित मत्रसके लग अलग रहती वेस ajstap अठावन का है से अठावन का जी हाँ अठावन की वसत उनको देना जरूरी है और जैसे भी अपन देते हैं तो फस्ट ग्रेट में नहीं करता है सेकंड ग्रेट लगती है तो उसके बाद में उसके यह कटिंग चलू होती है अठाग कटिंगं पत्ता है उसकी बट्त यह होता है तो सब्सक्राइब में 7 एक इसरीधी हरे ऐपको तरी 15 ग्रम कटा है से समझ में आ रहा है एक कोई कीड वीजि ऑपने हैं तो आपका प्रता है किलो कि हिसाब से 43 ग्राम कर जाएंगा मतलब जो एक किलो उसमें से 43 ग्राम कर जाए उसे माइनस करते हैं तो यह उसका है उसमें पांच हुती है पांच ज्यादा होती है फिर बाद में वाटर मिक्स चकंड लाग हो जाता है तो फस्न तक और वी उम्मिद रहती है कि आपको पटा कभी भी मिल सकता है अगर अगर आपकी जो मृफ покуп ने हो सही तरीकी से किसान की हिस्से में क्यों दानेm का यह तो प्रती 10 आका है तो ब्त किन फोर जाने निआ तो इसमें जहें सभी अपना थोड़ी हो जाता हो उसमें भी अपने तीन ग्रेड बनती है अच्छा उसमें भी जो अपना आथ 30 जार उपर कंटल भी बिकेगा एक मेन जो बनते ना काले दाने हो फिर सेगंड वाला है वो उस अच्छा भीकेगा और टीनोफाल है वो बेस्ट को तिनोफाल की क्वांटिटी जादा निकल दी है यह कम निकल दी है वो तो उस हिसाब से कमी तो जितना आपके रखराखाव रखेंगे उतना सही बेठेगा वो उसमें इल्ली अगरे कर प्रकोब भता है तो पेले से जिस्प्रे करवा दो इल्ली नहीं हो ना इल्ली भी लगठ लगल भी दिन के 20-25 दिन इत चलता है किस प्रकार से जो है उगे किस परकार से चीरा लगा जाता है और किस प्रकार से दूद है वो निकला निकल्स कर दिनमें 15 आपने चीरा लगाया था, और सुबह सुबह इसे कलेक किया जाता है, एक इंस्टुमेंट होता है, इस इंस्टुमेंट की सहायता से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, खुछ इस प्रकार से, जो डोड़े को पकड़ कर उसके उपर जो दूद है, उसको साप करना भी जरूरी अगर आप देख पा रहे हैं, इस प्रकार का जो है, यह बहुत ज़्यादा नशीला होता है, कुछ इस प्रकार से, इसको साप करके कलेक किया जाता है, और इसका फिर बजन किया जाता है, डेली का कलेक्शन होता है, डेली का कलेक्शन होता है, डेली का कलेक्शन जो है, चीरा लगाने की प्रक्रिया आप वीडियो में आगे देख पा रहे होंगे तो खिफ्रान साथियों कुछ इस प्रकार का जो दूद है चीरा लगाने के बाद डोड़े के उपर आता है और ये एक हाथ में आप देख पा रहे हैं ये एक प्रकार का इंस्ट्रूमेंट है लगाते हैं और सुबे सुबे साड़े छे बजे से दस बजे के आसपास आप जो इस चीरा जितने पोदों पर लगा रखा है वहां से जो दूध है वो कलेक किया जाता है यह एक प्रकार का ओजार होता है इससे कलेक किया जाता है और एक और चीज किसान भाईयों आप देख रहे हैं बहुत जादा इसकी कैर करनी पड़ती है यहाँ पर जो तोते होते हैं वो भी इसमें बहुत जादा नुकसान पहुचाते हैं कारण यह कि तोते क्या करते हैं कि मैं आपको दिखा देता हूं तोते यह करते हैं कि जो डोड कर दो हिए और जो किने कई इसके घ्रकी बचाने के लिए आजिकर प्रेक्शिंक को जिससे कि जो पशियों से आवारा पशियों से निल गाया से जो सुरक्षा है वो हो पाए और जो चिडिया है वो भी बहुत जादा नुक्सान पहुचाती है तो उनसे भी प्रोटेक्शन के लिए जाली आप देखी पा रहे होंगे जहातक मुझे लग रहा है कि वीडियो में आप देख पा रहे होंगे इस जाली का उपयोग किया जाता है बहुत ही जादा केर की जाती है तब जाके जो कुछ प्रॉफिट है वो बच पाता है बांध नहीं तो इस प्रकार से एक और चीज मैं आपको बताना भूल गया इससे पहले वाले वीडियो में जब अपीम काम किल इस कारै कि वह जाता है तो आठीकित आड़ा हमारे गुर्ट करक्ति ने हो अबिडा जाता है। और धूरा कीजिन आमारों अबार नकीघ से क проблемы में थे होगा इत cigar है उसको कलेक करने में परेशान के लिए अदरा हम AI कि में अफिम क्योर थे ज lot लगा से फोना नोगए जाता है तो एक स्वां कम शेद होपआ एक होगा तीजे किस पकार से जो दूद हैं वह कलेक्ट किया जाता है अच्छा इस इंस्तूमेंट को क्या बोलते हैं यह जो 7 मोजार है इस चरपटा बोलते हैं इसको इसराप्ला बोलते हैं तुक रफिल बन नहींकर जादे तो यह हैं पुरा प्लोह है अभी इस साइट से शुरुआत भी है, दीरे दीरे लगाते लगाते उस और बढ़ेंगे, कितने चीले लगा सकते हैं मैसे सबसे जादा से जादा, यह तो इस पर दूद पे है, दूद कितना देता है, एक डोड़ा दूद कितना देगा, एक बार, दो बार, तीन बार, चार ब कि जो आपको अफीम की खेती के बारे में कुछ अनुभव हो गया होगा मैं उन किसान भाईयों की बात कर रहा हूँ या फिर मेरे उन मित्रों की बात कर रहा हूँ जो वीडियो देखते हैं पर उनके हाँ पर अफीम की खेती नहीं होती है कुछ मेरे प्रोफेशनल मित्र भी ह में उनको कोई ग्यान नहीं है तो अफीम की जो खेती है मैं आपको एक बात और बता देता हूँ हमारे नीमच मनसोर और अतलाम शेत्र में बहुत आयत से होती है इसके लिए सरकार आपको एक लाइसेंस या पट्टा जारी करती है उस पट्टे के आदार पर ही आप खेती कर सक तो आपके हाँ पर 10 आरी के आसपास का पट्टा है और 10 आरी मतलब 10,000 स्क्वेर फिट के लगबग होगा 10,000 स्क्वेर फिट एरिया में आपने अफीम की जो खेती है वो वो कर रखी है तो अफीम का जो दूद है जिसे मैं काला सोना जो कह रहा हूं ब्लेक गोल्ड उसका ज हरेती है किलों के मान से खरीती है प्रतियारी कुछ फिक्स होता है जिसे कि 10 आरी का पट्टा है तो 10 सारे के हिसाब से सरकार द्वारा कुछ मांदे फिक्स कर रखा है उसके हिसाब से जो सरकार आपसे जो दूद है वो क्रै करती है और इसके लिए special गोडाम मनते हैं एक समय स जाकर आपको जो दूद है वो गोदाम पर जमा कराना पड़ता है उसके टेस्टिंग भी होती है और उसके बाद आपको अगले साल के लिए पट्टा मिलता है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और साथे किसान भायों तक जरूर शेयर करें जए जवान जए किसान धन्यवाद